नमस्कार, Capital TV Bihar का खास शो पाटलिपुत्र की पॉलिटिक्स देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण का मतदान 26 अप्रैल को होने जा रहा है, जिसमें बिहार की हॉट सीट माने जाने वाली पूर्णिया में भी मतदान होना है, जहां एनडीए के उम्मीदवार संतोष कुशवाहा, इंडिया गठबंधन की उम्मीदवार बीमा भारती और निर्दलीय उम्मीदवार पप्पू यादव मैदान में हैं। सभी उम्मीदवार अपनी अपनी जीत का दावा कर रहे हैं। इस बीच पूर्णिया सीट को लेकर तेजस्वी यादव एक हैरान करने वाला बयान दे बैठे, जिसमें उन्होंने इशारों इशारों में पप्पू यादव की जगह एनडीए कैंडिडेट तक को जिताने की बात कह डाली। दरअसल तेजस्वी ने 22 अप्रैल को कटिहार की कोढ़ा विधानसभा क्षेत्र में एक जनसभा को संबोधित किया और मंच से कहा कि किसी के धोखे में नहीं रहना है, ये किसी एक व्यक्ति का चुनाव नहीं है, या तो इंडिया गठबंधन या तो एनडीए। अगर आप इंडिया गठबंधन की बीमा भारती को नहीं चुनते हैं तो साफ बात है कि आप एनडीए को चुनो। तेजस्वी यादव के इस बयान की चर्चा जबरदस्त हो रही है। साथ ही बिहार की पांच लोकसभा सीट पर कांग्रेस ने अपने प्रत्याशियों के नाम का ऐलान कर दिया, जिसमें महाराजगंज सीट से कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश सिंह के बेटे आकाश चुनाव लड़ेंगे। वहीं पश्चिमी चंपारण से मदन मोहन तिवारी, मुजफ्फरपुर से अजय निषाद, समस्तीपुर से सन्नी हजारी और सासाराम से मनोज कुमार को प्रत्याशी बनाया गया है। तो आज इन्हीं सब मुद्दों पर चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका। ये तेजस्वी यादव कैसा बयान दे बैठे?
धन्यवाद। देखिए, तेजस्वी यादव का जो बयान है वो अहम, अहंकार और एक नोविस पॉलिटिशियन का बयान है। राजनीति में इस तरह का बयान बिल्कुल वर्जित है। आपने मौका दे दिया भारतीय जनता पार्टी को यह कहने के लिए कि आप भारतीय जनता पार्टी का प्रचार करने में लग गए हो। आपने ऐसी बात कह दी कि मीसा भारती जो उनकी बड़ी सिस्टर है, उनके पास कैमरा लेकर के सारे लोग पहुंच गए कि लालू ये इसने तो ऐसी बात कह दी है। उन्होंने कहा कि नहीं नहीं नहीं, मेरा भाई ऐसा नहीं बोल सकता, ऐसा बयान तो कोई दे ही नहीं सकता, मैं चेक करके बताऊंगी आपको।
बिल्कुल।
आप समझिए कि कितनी बड़ी गलती की है। उधर पप्पू यादव बेसिकली है क्या, पूर्णिया में ये बीमा भारती के प्रचार के लिए गए और वहां पे एनडीए का भी उम्मीदवार है, लेकिन कांग्रेस पार्टी के नेता वो निर्दलीय बनकर के लड़ रहे हैं पप्पू यादव।
जी।
तो वो कह रहे हैं बड़े ताव से कि बात साफ है, ये दो धाराओं की लड़ाई है, थ्योरी समझा रहे हैं कि एक एनडीए है कि इंडिया है। बीमा भारती को वोट नहीं दे तो इधर उधर मत करना, इधर उधर नहीं, सीधा जो है अगर हमको वोट नहीं दे रहे हो, बीमा भारती को वोट नहीं दे रहे हो, तो सीधे जाकर के एनडीए को वोट कर देना, बात साफ है।
बीच का कुछ नहीं है।
यही होता है। आप बचपन से कॉलेज, पंचायत, जिला स्तर की राजनीति जब आप नहीं करते हैं, when you are not a trained politician, तो आपको समझ में नहीं आता है भी क्या करना। आपका ईगो कौन है ये पप्पू यादव, यादव का नेता अकेला मैं रहूंगा, कोई दूसरा यादव नहीं बन सकता, बाकी सब जाए अपनी जगह पे, लेकिन पप्पू यादव को जीतने नहीं देना है। हम हार जाएंगे लेकिन पप्पू यादव को, तो ये तो स्थिति हो गई है। लेकिन एक और बात है, आज दो तीन बयान आए हैं, शर्म से सिर झुक जा रहा है। किस तरह के लोगों को आप टिकट दे रहे हो? लालू यादव की बेटी क्या कह रही है रोहिणी, ये किस तरह का बयान है? घटियापन। ऐसा लग रहा है कि जैसे किसी गली चौराहे में वो भी नहीं उस तरह से लड़ती है जो सड़कों के ऊपर लड़ाई झगड़ा होता है, उस तरह की भाषा, और सारे लोग चुप हैं। परिवार को लेकर के आप कहेंगे, परिवार को लेकर के आप कहेंगे, इस तरह की बातें कही जा रही है, उसको तो दोहरा भी नहीं सकते। आरजेडी के एक लेडी लीडर और रोहिणी का बयान सोशल मीडिया पे है, घृणित है। और अभी से इन लोगों का तेवर ये है, गाली गलौज ये वो, खुदा ने खास्ता इन लोगों के पास सरकार आ जाएगी तो फिर ये लोग क्या करेंगे? सबको उठा करके जेल में डाल देंगे, और जेल में नहीं डालेंगे तो फिर चिट्ठी भिजवाएंगे, गुंडा भिजवाएंगे घर के ऊपर।
मोदी जी तो बता ही रहे हैं कि अगर इनकी सरकार आ जाएगी तो क्या क्या हो जाएगा।
बिल्कुल, चिराग पासवान है, नीतीश कुमार है, उन लोगों के ऊपर आप इस तरह का भाई अभी तक किसने नाम लेकर के जो है वो, हालांकि यहां ये कहना पड़ेगा कि नीतीश बाबू का भी बयान बहुत ही घटिया था, बच्चा पैदा करने वाला, तो खैर उनकी तो मति ही खत्म हो गई है।
और रोज कुछ ना कुछ प्रॉब्लम जो है आ जाता है ऐसा कि वो और दलदल में फंस जाते हैं।
जी।
आपने खबर दी कि पांच उम्मीदवारों की घोषणा कर दी कांग्रेस पार्टी ने, तो घोषणा की कांग्रेस पार्टी ने और मुसीबत में आ गए हैं कौन?
हम्म।
नीतीश बाबू।
हम्म।
क्योंकि एक बड़ा इंटरेस्टिंग समस्तीपुर की कहानी है।
हम्म।
उनके दो मंत्री हैं, एक तो अशोक चौधरी राइट हैंड है, तो एलजेपी ने उनको उम्मीदवार बनाया है शांभवी चौधरी को,
जी। हम्म।
और पिता क्या है? जेडीयू में है। पिता जेडीयू में, और नीतीश कुमार के सबसे बड़े राजनीतिक दुश्मन आज की तारीख में अगर जो कहे कि जो नीतीश कुमार से कोई संबंध नहीं रखा है अभी तक, वो चिराग पासवान, उसकी पार्टी से अशोक चौधरी की बेटी लड़ रही है। और दूसरा एक और बहुत ही चहेता मंत्री हैं महेश्वरी हजारी,
जी।
उनका बेटा लड़ रहा है समस्तीपुर से, सेम जगह, सन्नी हजारी।
हम्म।
दोनों पासवान हैं। अब नीतीश कुमार क्या करेंगे? प्रचार करने जाएंगे वहां? ऐसे दुविधा में आ गए। और दोनों, ये देखिए, ये इस तरह की राजनीति कितनी घृणित है। नीतीश बाबू को अपने आप के बारे में मूल्यांकन करना चाहिए। क्या आप इस तरह की पार्टी चला रहे हो कि आपकी पार्टी का जो मेन मेन लीडर है वो आपकी विचारधारा और आपके संगठन, आपकी पूरी राजनीति का असर इन लोगों के घर परिवार में भी नहीं हो रहा, इन लोगों के घर परिवार में भी नहीं हो रहा।
जी।
ये वैसा ही है कि लालू यादव की बेटी अगर बीजेपी में आ जाए तो वो तो पूरा आइडियोलॉजिकल प्लैंक भाषण सब चला जाएगा गर्त में। देखिए अखिलेश यादव खड़े हो पाए जब से अपर्णा यादव भारतीय जनता पार्टी में आई है, सेटबैक। जब आप अपने घर के परिवार के सदस्यों को अपनी विचारधारा, अपनी राजनीति, अपने लीडर के बारे में कन्विंस नहीं कर सकते, दुनिया को खाक करोगे? तो नीतीश बाबू को पूछना चाहिए अशोक चौधरी से कि भाई तुम तो हमारा मेन स्ट्रेटजी बनाते हो,
हम्म।
ये क्या स्ट्रेटजी तुमने बना लिया? तुम्हारी बेटी जो है वो चिराग पासवान जो हमको भर भर के गाली देता है, जिसकी वजह से हम चुनाव हार गए, ऑलमोस्ट दर दर की ठोकरें खानी पड़ रही है। भाई चिराग पासवान ने तो हरा दिया ना पिछली बार विधानसभा चुनाव,
जी, जी। हम्म।
और आपका राइट हैंड जो है वो तो कल ये अगर मान लीजिए, जस्ट इमेजिन, ये प्रधानमंत्री मोदी और अमित शाह जो है वो दरवाजा नहीं खोलते और वो उधर ही रहते और अशोक चौधरी की बेटी जो है वो लड़ रही होती एनडीए कैंडिडेट बन के, तो अशोक चौधरी किसके लिए कैंपेन करते हैं? क्योंकि सब विचारधारा से प्रेरित राजनीति तो कभी लोग करते नहीं है। सबको माल कमाना है, सत्ता हासिल होना किसी तरीके से एन केन प्रकार।
लेकिन एक चीज अगर गौर करें कि कांग्रेस ने जो लिस्ट जारी की है उसमें कोई किसी का बेटा है तो किसी बहुत कम उम्र के लोगों पर दाव खेला गया है। मतलब ये जो पांचों लिस्ट आई है सभी का उम्र काफी कम है।
भाई देखिए, कांग्रेस पार्टी जो है वो कंफ्यूज है, उसके बारे में डिस्कस करना है, डिस्कशन करना ही इस समय की बर्बादी है।
बच्चों को टिकट बांट दिया गया है क्या?
राहुल गांधी जो है, ही हैज बिकम, जिसको कहते हैं भाई रियल सेंस में, जो राहुल गांधी जो बहुत बहुत वर्ड इस्तेमाल हुआ पनौती, तो ये जो विपक्ष की राजनीति के वो पनौती बन चुके हैं। एक आपने सन्नी हजारी को अपने उम्मीदवार बना दिया, वो ठीक ठाक कैंडिडेट है जिसके बारे में समझ कि ये महेश्वरी हजारी ये पावरफुल व्यक्ति हैं और वीबी पासवान है। और देखिए मजेदार बात क्या है और कितनी शर्मनाक है। ऐसे में तो लगता है कभी कभी ये ये भी अपील करते सब लोग जाकर के नोटा मारो, क्योंकि ये लोग रिश्तेदार भी हैं, चिराग पासवान के रिश्तेदार है ये महेश्वरी हजारी। तो ये देखिए, ये सब जो राजनीति है, आज कोई भी अच्छी खबर बिहार की राजनीति से नहीं आ रही। गाली गलौज कर रहे हैं ये लोग, आपस में लड़ झगड़ रहे हैं ये लोग, पार्टी संभल नहीं रही है। भैया आप इतना बड़े बड़ी लंबी चौड़ी बातें कर रहे हो, देश में ये कर देंगे, वो कर देंगे, ऐसे कर देंगे, वैसे कर देंगे। कांग्रेस पार्टी अपना पोजीशन क्लियर क्यों नहीं करती पप्पू यादव के ऊपर? पप्पू यादव आपकी पार्टी में है या नहीं है? कोई नहीं, साफ चुप है। पब्लिक को आपने बेवकूफ समझ लिया है। इतना बड़ा वहां बवाल मचा मचा हुआ है और कांग्रेस पार्टी जो है वो चुपचाप जो है मौन धारण करके बैठ गई है। और उधर नीतीश बाबू घटिया बयान देंगे तो घटिया बयान आपको सुनना भी पड़ेगा।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
तो लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण के मतदान को लेकर तैयारियां तेज हो गई हैं। तमाम दल पांच सीटों पर जोरों से चुनाव प्रचार कर रहे हैं। पीएम मोदी भी जी जान से जुटे हुए हैं। दूसरे चरण के वोटिंग के दिन पीएम मोदी बिहार में ही रहेंगे, पर विपक्ष में जबरदस्त फूट है, हर सीट पर तकरार है, उम्मीदवारी को लेकर बवाल है, जिसका फायदा बीजेपी एनडीए को मिलता दिख रहा है। आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए Capital TV Bihar. नमस्कार।